Hello guys, welcome back to TellyWood Replay. और इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं sab tv के सीरियल वंशज के बारे में। वंशज शो में कुछ दिनों पहले एक नया ट्रैक बिगेन हो गया था, या फिर हम कहें एक नया एरा ही बिगेन हो गया था, because यहाँ पर हमें महाजन्स के साथ साथ तलवार्स की कहानी भी शुरू होती हुई देखने को मिली थी और तलवार्स फेस कर रहे हैं महाजन्स को उनके राइवल्स बन के। और इसी के साथ शो की कहानी में इतने सारे बदलाव भी हमें देखने को मिले, कई नए कास्ट मेंबर्स की एंट्री देखने को मिली, नए कैरेक्टर्स की एंट्री देखने को मिली और ऑडियंस से यही एक्सपेक्टेड था कि ऑडियंस को कहानी पसंद आएगी और और ऑडियंस बहुत ज़्यादा प्यार देगी, टीआरपी रेटिंग वगैरह में इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी और भी ज़्यादा। लेकिन मेकर्स ने जो सोचा था फिलहाल के लिए अभी के लिए सिर्फ रिस्पॉन्स के बारे में बात करें तो उतना अच्छा रिस्पॉन्स ऑडियंस की तरफ से नहीं आया है। एंड इवन बहुत सारी ऑडियंस ऐसी है जो कि अब शो को बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रही है नए वाले एपिसोड्स को, जब से चेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं। वंशज की जो मैक्सिमम ऑडियंस है वो ये चाहती है कि युविका और नील के ज़्यादा से ज़्यादा सीन्स उनको देखने को मिले, यानी कि Anjali Tatrari और मोहित के जो सीन्स हैं वो देखना चाहते हैं। लेकिन जब से कि आए हैं नए वाले कैरेक्टर्स तलवार्स वगैरह, उनके सीन्स और भी कम देखने को मिल रहे हैं फैंस को। फैंस चाहते थे कि अब फाइनली डीजे का ट्रैक जब ख़त्म हो गया है, मे बी उनको थोड़ा ज़्यादा अच्छे से रोमांस देखने को मिलेगा ये दोनों कैरेक्टर्स का, नील युविका का, लेकिन वो उनको देखने को नहीं मिल रहा। ज़्यादातर उनको तलवार्स पे फोकस किए जा रहे हैं कहानी को। और फैंस ये भी कह रहे हैं कि वंशज की जो पुरानी कास्ट थी उनको इतना ज़्यादा कम स्क्रीन टाइम दिया जा रहा है, कईयों को दिखाया ही नहीं जा रहा है। और पुराने कास्ट मेंबर्स, पुराने कैरेक्टर्स जिनके साथ ऑडियंस इतने अच्छी तरह से जुड़ी हुई थी, कनेक्टेड थी, उनकी कहानी को और अच्छे से एक्सप्लोर नहीं किया जा रहा आजकल और उतने अच्छे से फ्लैश आउट नहीं किया जा रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सारी ऑडियंस खिलाफ हो गई है, काफ़ी ऑडियंस ऐसी भी है जिनको नए एपिसोड्स भी पसंद आ रहे हैं और वो उन्हें भी एक्सेप्ट कर रहे हैं। लेकिन मेजर हमें ऑडियंस इस तरह की देखने को मिल रही है जो कि पुराने एपिसोड्स को कह रहे हैं कि बेटर थे और नए वाले एपिसोड्स में जिनको मज़ा अब नहीं आ रहा है। बाकी टीआरपी रेटिंग वगैरह में कैसा परफॉर्मेंस देगा वो तो हमें आने वाले समय में, आने वाले दिनों में पता चल ही जाएगा, because अभी के लिए तलवार वाले ट्रैक के बाद वाली टीआरपी हमने अभी के लिए तो नहीं देखी है। लेकिन यहाँ पर लोग इस चीज़ को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड चल रहे हैं कि तलवार पे इतना ज़्यादा से ज़्यादा फोकस किया जा रहा है और जहाँ पर फैंस बार बार से इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि मोहित के जो करेक्टर है, यानी कि नील का जो करेक्टर है, उस पर स्क्रीन टाइम बढ़ाया जाए, उसकी फुटेज बढ़ाई जाए, वो मेकर्स मान नहीं रहे हैं और उस चीज़ को बढ़ा नहीं रहे हैं जो कि फैंस एक्चुअल में चाह रहे हैं। इस करके बस वंशज के बहुत सारे मैंने ऐसे फैंस देखे अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, इंस्टाग्राम कमेंट्स पे, ट्विटर ट्वीट्स पे और यूट्यूब कमेंट्स में भी, जो कि यही चीज़ों के कारण काफ़ी ज़्यादा निराश हैं। कमेंट सेक्शन में बताइए आप वंशज के कौन से वाले फ़ैन हैं, क्या आप ये भी ये वाले पॉइंट्स से निराश हैं या फिर आपको जिस भी तरह का नया अब अध्याय चल रहा है वंशज में वो आपको पसंद आ रहा है या फिर मज़ा आ रहा है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सारी अपकमिंग वंशज के रिलेटेड डेवलपमेंट्स डिस्कस करेंगे हम आने वाले दिनों में। उसके लिए हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है उसे दबा लीजिए ताकि आप कोई भी न्यूज़ मिस ना करें शो के रिलेटेड। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।